नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बीए प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र में संत कबीर की साखियों में सुमिरन को अंग की शेष साखियाँ लेंगे। सुमिरन को अंग की कुल नौ साखियाँ हमारे पाठ्यक्रम में संकलित हैं। इससे पिछली कक्षा में हमने चार साखियों की व्याख्या की थी। आज हम शेष साखियों की व्याख्या करेंगे। अगली साखी है, तू तू करता तू भया, मुझमें रही न हूँ, बारी तेरे नाव परी, जित देखूँ तित तू। कबीर कहते हैं, जीवात्मा कह रही है कि तू है तू है, कहते कहते मेरा अहंकार समाप्त हो गया है। इस तरह भगवान पर न्योछावर होते होते मैं पूर्णतया समर्पित हो गई हूँ, तेरे पर न्योछावर हो गई हूँ। अब तो जिधर देखती हूँ उधर तू ही तू दिखाई देता है। यानी जीवात्मा का जो अहंकार था, एक साधक का जो अहंकार था, वो समाप्त हो गया है और वह प्रभुमय हो गया है, राममय हो गया है और जहाँ भी देखता है उसे राम ही राम दिखाई देता है। तत्वमसि अर्थात केवल ब्रह्म की सत्ता ही संपूर्ण जगत में व्याप्त है। इस तरह की भावना तथा विचार का निरंतर ध्यान करने से जीव का अहंकार अहम समाप्त हो जाता है, उसका अलग अस्तित्व नहीं रह जाता है। वह अपने को पूर्ण ब्रह्म से अभिन्न या यूँ कहिए ब्रह्म ही समझने लगता है। अहम ब्रह्मास्मि की अनुभूति से वह संपृक्त हो जाता है। तो इस तरह से इस साखी में कबीर ने ज्ञान और प्रेम का सुंदर समन्वय प्रस्तुत किया है। आत्मा परमात्मा के मिलन की बात की है। अगली साखी है, कबीर सुता क्या करे, उठी रोवे दुख, जाका बासा मोर में सो क्यों सोवे सुख। यहाँ मोर की जगह गोर शब्द होगा। जाका बासा गोर में सो क्यों सोवे सुख। गोर का अर्थ यहाँ कब्र से लिया गया है।
कबीरदास कहते हैं कि मोह निद्रा में सोता हुआ क्यों पड़ा है? उठकर भगवान के समक्ष अपने दुख का निवेदन क्यों नहीं करता, जिससे भगवान के अनुग्रह से दुख का निवारण हो सके और अज्ञान की निद्रा भी समाप्त हो जाए। कबीर को इस बात पर आश्चर्य है कि जिसका निवास कब्र में है, अर्थात जिसे निश्चित रूप से मरना है, वह सुख से क्यों सोता है, यानी वो सुख में क्यों पड़ा हुआ है। कबीर ने काल की अनिवार्यता दिखाकर मोहग्रस्त जीवों को भक्ति के लिए प्रेरित किया है। थोड़ी सी चिंता में तो नींद आती नहीं, अपार सांसारिक दुखों की जलन को सहता हुआ मृत्यु की भयानक छाया के नीचे रहकर जीव कैसे सुख की नींद सोता है, यही कबीर के लिए आश्चर्य का विषय है। संपूर्ण साखी में गूढ़ोक्ति अलंकार हैं। गोर में अर्थांतरन्यास की व्यंजना है। गोर का प्रयोग लाक्षणिक है, जो अरबी भाषा से लिया गया शब्द है। अब हम बात करते हैं अगली शाखा की, अगली शाखी की। राम पियारा छाड़ करी, करे आन का जप, बेशा केरा पूत जूं, कहे कौन सू बाप। आन का यहाँ अर्थ अन्य से लिया गया है। बेशवा यानी वेश्या जो शरीर का व्यापार करती हैं, केरा यानी का, सू यानी को। कबीर कहते हैं, प्रीतम राम को छोड़कर जो अन्य देवताओं का जप करता है वह किसको अपना जनक कहेगा, इसका कोई पता नहीं, क्योंकि किसी एक के साथ उसका संबंध नहीं है। वेश्या का पुत्र अनेक पिताओं की संभावना से किसी को भी निश्चित रूप से अपना पिता नहीं कह पाता। जब वेश्या पुत्र अपने पिता को पहचान ही नहीं पाता तो उसे प्राप्त करने का उपाय या उसके प्रेम को कैसे पा सकता है, क्योंकि वेश्या पुत्र को ये पता नहीं होता कि वास्तव में उसका पिता कौन है। कबीर ने इस साखी में बहुदेववाद का खंडन बड़ी कटु शैली में किया है। उपमा रूपक अलंकारों का भी प्रयोग हुआ है। केरा अवट्ठ भाषा का पुराना विभक्ति चिन्ह है जो पूर्वी बोलियों में भी प्रयुक्त होता है। तो इस तरह से कबीर ने इस साखी में बहुदेववाद का विरोध किया है। कबीर एक के स्वर में विश्वास करते हैं, कहते हैं कि ईश्वर एक ही है।
अब हम बात करते हैं अगली साखी की। लंबा मार्ग दूरी घर, विकट पंथ बहुमार, कहो संतों क्यों पाइए दुर्लभ हरि दीदार। मार्ग यानी रास्ता, पथ, बहुमार बहुत से बटमार लुटेरे, दीदार यानी दर्शन। कबीर कहते हैं कि मनुष्य के जीवन का लक्ष्य ब्रह्म की प्राप्ति है। ब्रह्म के निवास तक पहुँचने का मार्ग बहुत लंबा है। अनेक योनियों में भटकने के बाद कहीं उसे मुक्त होने का अवसर मिलता है। उसके साधना पथ में अज्ञान, मोहमाया, विषय वासनाएँ तथा अनेक तरह के सांसारिक प्रलोभन बाधा बनकर उपस्थित होते हैं। इन बाधाओं में फंसकर वह अपने लक्ष्य तक पहुँचने में असमर्थ रहता है। अनेक विघ्न बाधाओं के कारण मार्ग भी अत्यंत दुर्गम है। यही नहीं, रास्ते में काम, क्रोध, लोभ, मोह अनेक लुटेरे हैं। यानी यहाँ काम, क्रोध, मोह ये लुटेरों के प्रतीक हैं। ये बटमार लुटेरे अत्यंत शक्तिशाली हैं। साधक यदि बहुत दृढ़ तथा संकल्पवान नहीं है तो इनसे परास्त होकर पथभ्रष्ट हो जाता है और अपना मार्ग बदल देता है। सांसारिकता की ओर प्रत्यावर्तित हो जाता है, यानी सांसारिकता में फंस जाता है। कबीरदास कहते हैं कि हे संतों, ऐसी स्थिति में भगवान का दुर्लभ दर्शन कैसे हो सकता है भला? तो इस तरह से कबीर कहते हैं कि सांसारिक मोहमाया से सावधान रहने की आवश्यकता है। अपना ध्यान पूरी तरह से ब्रह्म में ही लगाना है। इस साखी में रूप का अतिशयोक्ति अलंकार का प्रयोग हुआ है। तुलसीदास ने भी इस तरह की बात कुछ भिन्न शब्दों में कही है। कोटि जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कही आवत नाही। तो इस तरह से हमने कबीर की इस साखी को लिया और अगली साखी है। कबीर चित्त चमकिया, चहुदिसी लागी लाई, हरि सुमिरन हाथों घड़ा, बेगे लेहू बुझाई।
चमकिया यानी चमक, चमत्कृत हो गया, चौंक गया, सजग हो गया। चहु यानी चारों दिशि यानी दिशाओं में, लाई यानी लो, आग, बेग यानी शीघ्र। तो इसमें कबीरदास कहते हैं कि चारों तरफ़ विषय वासनाओं और ईर्ष्या द्वेष की आग लगी है, जिसे देखकर मेरा मन चौंक गया है, चमक गया है। एकाएक मन में ज्ञान का प्रकाश चमक उठा कि मेरे हाथ में हरि स्मरण का जल पूरित घड़ा है, जिससे आग को शीघ्रता से बुझाया जा सकता है। तो यहाँ कबीर कहते हैं कि चारों तरफ़ वासनाएँ, ईर्ष्या, द्वेष की नकारात्मकता व्याप्त है। ऐसी स्थिति में मेरा मन चौंक गया है और मेरे मन में अचानक ज्ञान का प्रकाश होता है और लगता है कि मेरे हाथ में तो हरि स्मरण का जल से भरा हुआ घड़ा है, जिससे हम इस आग को बुझा सकते हैं, विषय वासना रूपी आग को बुझा सकते हैं। कबीर ने सर्वबोधगम्य प्रतीक विधान के द्वारा नाम स्मरण के महात्म्य और अद्भुत प्रभाव शक्ति को काव्यात्मक ढंग से प्रस्तुत किया है। प्रस्तुत साखी में अनुप्रास, रूपकातिशोक्ति, रूपक आदि अलंकारों का प्रयोग हुआ है। संसार की विषय वासनाओं को आग की लपट के द्वारा बिंबित किया गया है प्रतीकात्मक रूप में। इस तरह से कबीर की सुमिरन को अंग की साखियाँ हमने ली, जिसमें कबीर ब्रह्म का स्मरण करने को कहते हैं। कबीर सच्चे मन से राम का स्मरण करने को कहते हैं, लेकिन ध्यान देना, कबीर की राम दशरथ पुत्र राम नहीं है। कबीर कहते भी हैं, दशरथ सुत त्यों लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। तो इस तरह से कबीर कहते हैं कि राम वो है जिसको हम अंदर महसूस करते हैं, जो निर्गुण है, निराकार है, जो कभी अवतार नहीं लेता है। इस तरह से कबीर की सुमिरन को अंग की साखी हमने ली। धन्यवाद।